नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आज हम इस वीडियो में चार चार अंकों की संख्याओं का गुणा करना सीखेंगे और वो भी इतना फास्ट होगा कि एक ही लाइन में इनका आंसर आ जाएगा। जैसे इसमें चार अंक है, एक दो तीन चार, और इसमें भी चार अंक है। अब चार अंकों की संख्याओं को जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो उसका जो तरीका है, मतलब एक ही लाइन में आंसर देने का, तो वो ध्यान देना है कि इसको आपको कॉलम बना लेने इसके। जैसे इसको अपन कहते थे पहली लाइन, ठीक है, ये हो जाएगी आपकी सेकंड, ये हो जाएगी आपकी थर्ड और ये हो जाएगी आपकी फोर्थ। तो इसमें नियम ये रहेगा कि सबसे पहला जो स्तंभ होगा आपका, इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, बाद में दो को साथ में मिलाएंगे, फिर आप तीन को साथ में मिलाएंगे, फिर आप चार को साथ में मिलाएंगे, ठीक है। उसके बाद में एक एक कम करते जाएंगे, पहले एक होगा, फिर दो कॉलम साथ लेंगे, फिर तीन कॉलम साथ में लेंगे, फिर चार लेंगे, फिर चार से आगे तो है नहीं क्योंकि पांच अंक होते तो पांच भी ले लेते, लेकिन पांच अंक तो हमारे पास है नहीं ना। फिर क्या ना करेंगे, एक कम करेंगे तीन, फिर दो, फिर एक। तो सबसे पहले जो नंबर आएगा ना वो किसका आएगा, इस तीन और पांच का पहला कॉलम। तो इसको आप गुणा करेंगे तो पांच तीन पंद्रह, पंद्रह का पांच हो जाएगा और एक जो रह जाएगी वो हासिल की, उसको आपको साइड में रख लेना है, ठीक है। अब आपको दो कॉलम साथ में कहां मिलेंगे, दो कौन कौन से, जीरो वन और तीन और पांच, यानी तीन पांच और जीरो एक, यहां से यहां तक का। इसको आप करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तिरछा गुणा। जीरो तो होगा पांच से और तीन होगा एक से, तो तीन एकम तीन और ये जीरो का जीरो, कोई मतलब तीन हो गया टोटल, यानी टोटल कितना होगा, जीरो प्लस तीन इक्वल टू तीन हो गया ना। तीन में आप एक हासिल वाला जोड़ दीजिए, कितने हो गए चार, और वो चार आप यहाँ पर लिख, लिख देना है। कितने कॉलम काम में ले लिए गए, दो। अब हम कॉलम काम में लेंगे तीन, दो चार वाला, एक तो ये आ जाएगा, फिर एक आ जाएगा जीरो से एक वाला और एक आ जाएगा तीन से पांच वाला, हो गए। इनको भी आप उसी प्रकार से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। ये जो दो है वो तो होगा पांच से, तीन है वो किससे होगा चार से। अब बीच में तो अकेला ही रह गया ना ये, और अकेला जब रहता है तो वो तो खुद खुद से ही गुणा हो जाता है ना, ये वाला इसी से, जैसे हमने यहाँ किया था तीन और पांच को, वैसा हो जाएगा। तो पांच दूनी दस, दस तो ये हो गया, चार थी बारह ये हो गया, और ये रह गया जीरो का जीरो। तो बारह और दस कितने हो गए बाईस, और बाईस के लिए आपको यहाँ पर कितना लिखना है दो, और ये दो दो है वो हासिल के हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या करना है, एक दो तीन चार, यानी चारों कॉलम ले लेने हैं। जब आपकी आदत हो जाएगी तो आप इसको काफी फास्ट कर पाएंगे, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। अब अब इसको भी अपन तिरछा गुणा करेंगे तो एक है ना वो तो किससे होगा पांच से, दो है वो किससे होगा तीन से, फिर उसके बाद में ये दोनों तो फिर भी बचे जाएंगे ना, तो ये वाला इससे ये वाला इससे, तो एक को पांच से किया तो आया पांच, तीन को दो से करेंगे तो आएगा छह, दो को एक से करेंगे तो दो एकम दो, और चार को जीरो से करेंगे तो जीरो, छह पांच ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह तो ये हो गए और दो यहाँ हासिल वाली, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह का कितना हो जाएगा पांच, और हासिल फिर से कितनी हो जाएगी एक। अब हमने चारों कॉलम यहाँ पर ले लिए, ले लिए ना चारों। तो अब चारों लेने के बाद में आपको क्या करना है, एक एक अब कम करते हुए आना, तो हम इस तीन और पांच को कम कर देंगे तो बचेंगे कौन, ये कम हो जाएगा ना, तो ये बचेंगे आपके पास। तो एक तो एक से गुणा हो जाएगा, ये वाला जीरो से दो हो जाएगा चार से। एक बार फिर लिख देता हूं मैं, एक दो, दो चार और जीरो और एक, ये छूट जाएगा। तो ये वाला तो होगा इससे तो एक, और दो होगा जीरो से तो जीरो, और चार होगा दो से तो चार दूनी आठ, आठ और एक नौ, और एक ये हासिल वाली नौ और एक दस, दस की जीरो फिर हासिल की एक। अब एक कॉलम और छोड़ देना आपको, यानी ये वाला पार्ट और छोड़ देना है ऐसे। ये छोड़ेंगे तो चार एकम चार और दो दूनी चार, चार और चार हो गए आठ और एक हो गया हासिल वाली नौ। ठीक है, अब इसको और छोड़ देंगे अपन, यानी एक एक छोड़ते हुए चलेंगे, तो एक इससे गुणा होगा दो से ही, तो एक दूनी दो, तो ये इसका आंसर बन जाएगा यहाँ पर। ठीक है, अब देखना इसमें अपन इस तरह से रफ कार्य नहीं करेंगे, डायरेक्ट इसको जोड़ने की कोशिश करेंगे तो वो देखना। तो सबसे पहले अपन इसको लेंगे यहाँ पर, तो पांच एक कम पांच, कोई हासिल नहीं है। अब आपको इन दोनों को मिला लेना है, तो दो एकम दो जाएंगे, पांच गुणा पांच पच्चीस, पच्चीस और दो जाएंगे सत्ताईस, सत्ताईस का जाएगा सात और हासिल के हो जाएंगे दो। अब इन तीनों को शामिल करना है, तो एक तो एक से होकर के एक हो गया, पांच चौक बीस और पांच दूनी दस, ये इससे होगा तो बीस, ये हो गए दस, बीस और दस तीस, तीस और एक इकतीस, इकतीस में दो हासिल वाले जोड़ देंगे तो तैंतीस, तैंतीस का तीन होगा, हासिल की भी कितनी हो जाएगी तीन। अब हम चारों को शामिल करेंगे, चारों को शामिल करेंगे तो चार तो होगा एक से, तो चार एकम चार और पांच दूनी दस, ठीक है, और चार दूनी आठ और पांच एकम पांच। तो समझ में आया कितना हो गया भाई, पांच दूनी दस तो ये हो गया, ठीक है, और पांच ये हो गया पंद्रह, चार ये हो गया पंद्रह और चार हो गए उन्नीस, उन्नीस में आठ और जोड़ लेंगे आप तो जाएंगे सत्ताईस, सत्ताईस में आप तीन ये जोड़ लेंगे हासिल वाले तो तीस, तीस की जीरो और हासिल की तीन। अब आपको क्या करना है, ये पहला कॉलम छोड़ देना क्योंकि चारों ले लिए तो एक को छोड़ना पड़ेगा। तो चार को पांच से गुणा करेंगे तो बीस और दो दूनी चार और चार एकम चार, चार और चार आठ, आठ और बीस अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन कितने हो गए आपके पास इकतीस, हासिल के फिर से तीन हो जाएंगे। अब इसको भी छोड़ना पड़ेगा इन दोनों को, तो चार चौक सोलह और दो एकम दो, सोलह में दो जोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे अट्ठारह, अठारह में तीन हासिल वाले जोड़ेंगे तो इक्कीस, इक्कीस का एक रहेगा हासिल की हो जाएगी दो, इसको भी छोड़ देंगे। चार दूनी कितने हो जाएंगे आपके पास आठ, और आठ में आप दो हासिल के जोड़ देंगे तो आठ और दो कितने हो जाएंगे दस, तो ये इसका आंसर यहाँ पर बन जाएगा। तो अगर आप ये फास्ट कैलकुलेशन कर पा रहे हो या आपको अच्छे से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर भी कोई दिक्कत रही हो तो कमेंट करके आप जरूर बताना, उसका सॉल्यूशन हम नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करेंगे।